इसमें देखे तीन रंका है ये उपर क्या है उपर किस रंका है और पीली पटी उसमें पंदे मातरम लिखा है और रेट पटी है ये हमारा पहली बार जंदे का काम से प्रकाया उसके बाद फिर 1907 ने उसमें खोड़ा सा सुधार हुआ और उसके बाद कलर तो है यहां पर हरा पटी है यहां पीली यहां लाल है जो 1907 का यह आया हमारा जंडे का जो एक स्वरूप बना कि नहीं नहीं हमारा जंडा आशा होगा तो उसमें देखे ऊपर कौन सा कलर है बीच में पीला और नीचे ज्रेवां बीच में जो पीली पट्टी है इसमें भी बंदे मात्रों निखा था उपर जो आरेंग पट्टी है उसमें देखें वो बना हच्चा क्रिटा इसका बना एक डो तीन चार पांट शे साथ आठ मतब कमल के फूल को हटा दिया गया और उसमें साथ फूल बने हुए लेकिन वो कम itísatrach07 18 recently 2019 सब्सक्राइड में हमारे सा जंड़ा बना यह देख रहे हैं पूरत स्थने या जंड़े का देखे यह डो-टैना पांट के साथ आठ आठ चान्ट बना है and ईह जो जंड़ा, किनारे आपनों on लोगोडा देख़ये. यह किनारे जंड़ा देखें, यह कहा जंड़ा oh yeah, मतलति इंपलाएंड के जंड़े को भी इसमें जोड़ा गया है, यह हमारा हुरा उन्की सब सफसरा का जंड़ा 59 thank you. प्रफ़ाइब देख रहे हैं उपर कौन से पट्टी है हरा बीच में लाल दो ही रंका है आप हमारा जंडा दो रंका हो गया तो पहले तीर रंका ठाना कोई और कलर नहीं है ये जो देखें ये हरा है और लाल है और ये जो है चर्खा बना हुआ है इसमें गांधी जी का चर्खा बना हुआ है ये दो कलर का हमारा जंडा है हरा और लाल नीचे की पट्टी लाल और ऊपर की पट्टी हरी है और इसमें गांधी जी जो चर्खा चलाते थे वो अला चर्ख इसमें कौन से कलर है देखिए जंडे में कुछ कुछ हमारे जंडे से मिल रहा है नंतर क्या है यह जंडे की जगह चर्खा नहीं रहेगा पूरा पूरा हम इसी घंडे को ले लिए उपर के सरिया नीचे बीच में सबेद और नीचे हरा और इसकी जगह चर्का की जगह हम उसको उसमें चक्र लगा दिए उस चक्र में 24 सीनिया बनी हुए आपको पता है तो आज जो आप